Yes, hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग SSC CGL 2024 एग्जाम के लिए कौन से टॉपिक का रिवीजन करने वाले हैं, तो Current Affairs का। तो देखिए, फेज 12 का जो एग्जाम हुआ था उसमें जितने भी पूछे गए क्वेश्चन है Current Affairs के, उसको हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, रिवीजन करने वाले हैं। हो सकता है कि कहीं क्वेश्चन सीजीएल में भी रिपीट हो जाए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सारे क्वेश्चन हैं, तो पूरा वीडियो आपको देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन जो कि बहुत ही सिंपल है कि the 2024 Olympic Games will be hosted by. 2024 का जो ओलंपिक गेम है वो कौन सा देश जो है होस्ट किया है, तो आप क्या कहेंगे, पेरिस कहेंगे। ठीक है, तो फ्रांस का कैपिटल क्या होता है, पेरिस होता है, तो यहीं पर हुआ है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who had headed SEBI high powered steering committee on cyber security post expansion to the 6 member committee in September 2022। सितंबर 2022 में 6 सदस्यीय समिति में विस्तार के बाद साइबर सुरक्षा पर सेबी की उच्चाधिकार प्राप्त संचालन समिति का नेतृत्व किसने किया था? तो क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर, नवीन कुमार सिंह ने किया था। यहाँ पर होगा, यही हेड थे, तो राइट आंसर नवीन कुमार सिंह होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में वर्ष 2022-23 के लिए काशी यात्रा योजना के लिए किस खाता शीर्षक के अंतर्गत वित्त पोषण को मंजूरी दी गई है? तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, राइट आंसर हो जाएगा assistance to Mansa Sarovar pilgrims. Okay, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है, मानसा सरोवर तीर्थ यात्रियों को सहायता, ये है वो खाता शीर्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने 2023 में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना शुरू करने का प्रस्ताव दिया है, जिसके तहत अगले 3 वर्षों में लाखों युवाओं को कौशल प्रदान किया जाएगा। इसमें coding, AI, robotics, mechatronics, IoT, 3D printing, drone और सॉफ्ट स्किल जैसे नए युग के पाठ्यक्रम शामिल होंगे। तो यहाँ पर क्या होगा करेक्ट आंसर, राइट आंसर होगा 4.0। ओके, तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 में जो है ये सब प्रोवाइड किया जाएगा आने वाले 3 साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि as of July 2023 who is the chief minister of Assam. तो जुलाई 2023 तक असम के मुख्यमंत्री कौन हैं?
हालांकि प्रेजेंट में भी यही है मुख्यमंत्री, हेमंत बिस्वा शर्मा होगा यहाँ पर राइट आंसर, असम के तो यही है चीफ मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following government scheme was launch to provide financial assistance to startup for proof of concept, prototype development, product trials, market entry and commercialisation on 19 April 2021। Okay, तो वो कौन सा गवर्नमेंट का स्कीम है? तो आप क्या कहेंगे? Startup India seed fund scheme, S I S F S, ये है वो स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many countries participated in the 2016 South Asian Games? 2016 के दक्षिण एशियाई खेलों में कितने देशों ने भाग लिया? तो टोटल 8 कंट्रीज ने जो है पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the percentage of concession on fares provided to women on HRTC buses under the Nari Ko Naman scheme launched by the chief minister of Himachal Pradesh in 2022? तो यहां पर क्या होगा करेक्ट आंसर? तो ये जो बस था HRTC, उसमें महिलाओं को किराए में कितने प्रतिशत छूट दी गई थी? तो आप कहेंगे 50% का। नेक्स्ट है कि मार्च 2023 में मेघालय के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? कौन है हिमालय के, अ, मेघालय के मुख्यमंत्री? तो मेघालय के मुख्यमंत्री हो जाएंगे कॉनराड के संगमा होगा यहाँ पर right answer. Okay, Conrad K Sangma. Next question है who has been appointed as the chairman and managing director of Cotton Corporation of India in 2023? तो कौन है chairman and managing director Cotton Corporation of India के? तो आप कहेंगे ललित कुमार गुप्ता। ललित कुमार गुप्ता जो है ये चेयरमैन है एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं किसके? कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who was appointed as the chairman of National Bank for Financing Infrastructure and Development in October 2021? तो 2021 के अक्टूबर में जो है इनका अपॉइंटेड हुआ है। कौन बने हैं chairman National Bank for Financing Infrastructure and Development के? तो आप कहेंगे केवी कामत। ठीक है, केवी कामत यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the National Health Authority Ministry of Health and Family Welfare has organised dash to celebrate 5 years of Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana and 2 years of Ayushman Bharat Digital Mission on 26th and twenty, 25th and 26th September 2023 in New Delhi.
तो यहाँ पर क्या होने वाला है करेक्ट आंसर? राइट आंसर होगा आरोग्य मंथन। ठीक है, आरोग्य मंथन होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in February 2023 which state government cabinet has approved the new excise policy under which ahates और areas for drinking attached to liquor outlets and shop bars will be closed. तो फरवरी 2023 में किस राज्य सरकार की कैबिनेट ने नई आबकारी नीति को मंजूरी दी है जिसके तहत शराब की दुकानों से जुड़े अहाते या पीने के क्षेत्र और शॉप बार बंद कर दिए जाएंगे? तो मध्य प्रदेश होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was appointed as the chairman of the 22nd law commission in November 2022। नवंबर 2022 में 22वें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किससे नियुक्त किया गया? तो जस्टिस जो कि रिटायर्ड है ऋतुराज अवस्थी को। Okay, retired justice Rituraj Awasthi. Next question है कि who was appointed as the chairman of the National Commission for Backward Classes in December 2022। दिसंबर 2022 में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हंसराज गंगाराम अहीर होगा correct answer. Okay, next question है the novel Ravan enemy of Aryavart is written by whom among the following writers. तो यहां पर क्या होगा राइट आंसर? कौन है इसके राइटर्स? तो नाम होगा अमीश त्रिपाठी। ठीक है, ये है राइटर। नेक्स्ट है in 2023 government of India has proposed to set up central processing centers for faster response to organization through centralized handling of various forms filled with field officers, uh, field offices under the dash. तो वर्ष 2023 में भारत सरकार ने डैश के तहत क्षेत्रीय कार्यालयों में दाखिल विभिन्न प्रपत्रों के केंद्रित संचालन के माध्यम से संगठनों को तेजी से प्रतिक्रिया देने के लिए केंद्रीय प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का प्रस्ताव दिया है। तो राइट आंसर होगा companies act. Okay, next question है on 11th May 2023 the Uttarakhand chief minister launched the smart school smart block programme in the Goralchaur auditorium in the state's dash districts. Okay, तो क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर? उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री ने जो है राज्य के डैश जिले के गो, गोरलचौड़ सभागार में स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम का शुभारंभ किया। तो राइट आंसर हो जाएगा चंपावत। ओके, नेक्स्ट है कि who among the following sports person is credited with the autobiography Undisputed Truth. तो अनडिस्प्यूटेड ट्रूथ जो है ये किसकी आत्मकथा है? ठीक है, तो राइट आंसर होगा माइक टाइसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारत सरकार की पहल आजादी का अमृत महोत्सव किस वर्ष शुरू हुई? किस वर्ष शुरू हुआ था? 2021 में। नेक्स्ट है, मई 2023, मई 2023 में रवनीत कौर डैश के रूप में अपनी नियुक्ति के कारण चर्चा में थी। किसकी नियुक्ति के कारण वो चर्चा में थी? तो chairperson of competition commission of India के नियुक्ति से। ठीक है, chairperson of competition commission of India. Next है, अगस्त 2021 में महिलाओं को सशक्त बनाने और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारतीय राज्य डैश द्वारा मिशन शक्ति 3.0 का तीसरा चरण शुरू किया गया। तो वो कौन सा भारतीय राज्य है? तो आप कहेंगे उत्तर प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many classical dance forms were officially acknowledged by the Sangeet Natak Akademi in India till 2023? तो कितने हैं क्लासिकल डांस? तो टोटल 8 क्लासिकल डांस है, आप सब लोग जानते हैं, भरतनाट्यम, कथकली, कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, सत्रिया, ये सब जो है क्लासिकल डांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 2023 में भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में एयर मार्शल संदीप सिंह का स्थान लेंगे? तो कौन लेंगे स्थान संदीप सिंह की जगह? तो राइट आंसर होगा अमरप्रीत सिंह। ठीक है, अमरप्रीत सिंह। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में रेलवे बोर्ड के नए मुख्य अधिका-, कार्यकारी अधिकारी और अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? अनिल कुमार लोहा लाहोटी ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 मार्च 2022 तक दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से कौन से विधेयक पारित किए गए? तो 1 मार्च 2022 तक दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से कौन से विधेयक पारित हुए? The election law amendment bill 2021।
नेक्स्ट है कि भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि कौन थे? कौन थे chief guest seventy fourth Republic Day parade में? तो आप कहेंगे अब्देल फतेह अल सीसी होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है 281 एंड बियॉन्ड जो है ये किसकी बुक है? वो कौन से क्रिकेटर हैं जो 281 एंड बियॉन्ड नामक पुस्तक का स्वलेखन किया है? तो वो है वीवीएस लक्ष्मण। नेक्स्ट है फरवरी 2023 में निम्नलिखित में से किसे 4 साल के कार्यकाल के लिए आईएलओ का बाहरी लेखा परीक्षक नियुक्त किया गया? तो किसे किया गया है? तो ये है जीसी मुर्मू को। ओके, नेक्स्ट है किस पड़ोसी देश ने नवंबर 2021 से नवंबर 2023 तक हिंद महासागर रिम एसोसिएशन की अध्यक्षता संभाली है? तो राइट आंसर होगा बांग्लादेश। नेक्स्ट है मार्च 2022 में भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसने किसे नियुक्त किया गया है? कौन बने हैं chairman insurance regulatory and development authority of India के? तो देवाशीष पांडा हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है who launch the capacity building plan for government employees in September 2023? किसने लॉन्च किया है कैपेसिटी बिल्डिंग प्लान? तो आप कहेंगे डॉक्टर जितेंद्र सिंह यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट है in December 2022 the Union Agriculture Ministry formed an advisory group for streamlining the development of the bamboo sector. Who among the following approved the committee? तो किसने जो है अप्रूव किया है इस कमेटी को? तो आप कहेंगे नरेंद्र सिंह तोमर ने। Okay, When was the Forest Conservation Amendment Bill introduced in the Lok Sabha? ठीक है, तो कब जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया है? तो आप कहेंगे 29 मार्च 2023 को इंट्रोड्यूस्ड हुआ है ये forest conservation amendment bill. Next है कौन है लेफ्टिनेंट गवर्नर दिल्ली के? As of July 2023 who is the lieutenant governor of Delhi? तो इनका नाम है विनय कुमार सक्सेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in February 2023 which high court ordered that even foreigners can invoke Domestic Violence Act 2005 in the Indian courts and that the residence of women is immaterial. Okay, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फरवरी 2023 में किस उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि विदेशी भी भारतीय अदालतों में घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 लागू कर सकते हैं और महिलाओं का निवास महत्वहीन है? तो राइट आंसर हो जाएगा मद्रास होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है who has been named as who has been named the new CEO of the Food Safety and Standard Authority of India in December 2022? तो कौन है न्यू सीईओ एफएसएसएआई के? तो आप कहेंगे गंजी कमाल वी राव। ओके, नेक्स्ट है according to the global multi dimensional poverty index 2021 India ranks is dash out of 109 countries. India का रैंक कितना है? इंडिया का रैंक जो है वो 66 है। नेक्स्ट है who is the governor of Uttar Pradesh as of July 2023? तो ये है आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट है स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, ये किसकी बुक है? स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, तो आप कहेंगे कपिल देव की बुक है। नेक्स्ट है भारत के विश्व स्तर पर जो है जो संगीतकार हैं रिकी केज, वो निम्नलिखित में से किस एल्बम के लिए जो है 57th ग्रैमी पुरस्कार जीता है? तो आप कहेंगे winds of Samsara. Okay, winds of Samsara हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as the new chairman of the National Highway Authority of India in December 2022? तो कौन बने हैं ये? संतोष कुमार यादव बने हैं न्यू चेयरमैन किसके? National Highway Authority of India के। तो ये है वो क्वेश्चंस जो फेज 12 के एग्जाम में पूछे गए थे। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि बहुत पुराने पुराने पूछे गए हैं, जो कि सोच भी रहे थे कि ये सब क्वेश्चन करवाना जो है कि कंपलसरी है, ज़रूरी है, क्योंकि ये सब मुझे नहीं लगता है कि कहीं सीजीएल में आएगा, बट कोई ठीक नहीं है। जिस हिसाब से क्वेश्चन सेट कर रहा है एग्जामिनर, उसको देखकर तो यही लग रहा है कि 2022 2023 के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रहेंगे सीजीएल के एग्जाम में। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।